भाई और बेनों, गरीबों की सरकार होती है, तो कैसे उसकी सेवा करती है, कैसे उसे ससक्त करने के लिए काम करती है, यह आज पुरा देश देख रहा है सो साल के सबसे बड़े संकट काल में, कोरोना महामारी के इस समय में भी, देश ने यह लगातार अनुभव किया महामारी शुरू हुई, तो गरीब के सामने, खाने पिने की समस्या हुई, तो हमने देश के अन के भंडार, देश वास्यों के लिए खोल दिये हमारी मातों बैनों को सम्मान से जीने के लिए, जनदन खंद बैंक खाते में, सीधे पैसे जमा किये किसानों और मद्दूरों के बैंक खाते में, पैसे जमा किये, हम रहे मुप्त गैस सिलिंडरों की भी व्यवत्ता की, ताकि गरीब के घर की रसोई चलती रहे, उसका घर का चूला कभी बुझ न पाए जब इलाज की चुनावती बड़ी, तो हमने टेस्टिंग से लेकर ट्रीट्मेंट की सुविदाओं को गरीब के लिए सुलब कर दिया जब वैक्सिन आई, तो हमने ये सुनिसित किया, कि हर भारतिय को वैक्सिन लगे, मुप्त लगे तमारा बजाना वैक्सिन लागया जे ने, तिका करान थाई गया उजे ने, कोईने कानी पाई आप पी पड़ी जे, एक रुपी ओ खरच वग पड़े जे, भाईयों बहनों, एक तरफ कोरोना का इविकट समय वैश्विक मा हमारी, और आज, आजकल तो आप देख रहे हैं, युद्ध भी चल रहा है, टीवी पर आधा समय, युद्ध की खबरें हर किसी को चिंदित करती है, इन परिश्थितियों में भी हमने निरंतर प्रयास किया, कि हमारे गरीब भाई-बेहन को, हमारे मिडल क्राथ को, मद्निम्बर के भाई-बेहनों को, मुश्किल का सामना करना न पड़े, अब हमारी सरकार सुभीदाओं को, शत प्रतिशत नागरीतों तक पहुचाने के लिए, अभियान कला रही है, जो जिस बात का हकदार है, उसे उसका हक मिलना चाहिए, जब हर नागरीक तक सुभीदाएं पहुचने का लक्ष होता है, तो बेदभाव भी खत्म होता है, प्रस्ता चार की गुंजाइश भी नहीं रहती, न भाई भतिचावाद रहता है, न जात पात का भेद रहता है, इसलिए हमारी सरकार मुल्बूत सुभीदाओं से जुड़ी योजनाओं को सैचुरेशन तक, शत्त प्रतिशत तक पहुचाने में जी जान से जुटी हुई है, राच सरकारों को भी हम लगातार इस काम के लिए प्रेदित कर रहे हैं, सहायता कर रहे हैं, हमारा ये प्रयास देश के गरीब को, देश के मध्यमबर को ससक्त करेगा, उनका जीवन और आसान बनाएगा.